आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में यहाँ पे पूछा है that a haploid set of chromosome is called. ठीक है, haploid सेट ऑफ क्रोमोसोम पहली बात तो मिलता कहाँ है। haploid का मतलब होता है जो पूरी प्लॉइडी है हमारी उसका आधा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दो टाइप होते हैं क्रोमोसोम के, haploid डिप्लॉयड, जो कॉमनली मिलते हैं। उसके बाद और भी होते हैं। haploid का मतलब होता है सिंगल। ठीक है, तो haploid है एन, डिप्लॉयड हो गया टू एन। जो नॉर्मल सेल हैं वो हमारे इसमें होंगे और उनको हम कहते हैं सोमैटिक सेल्स। ठीक है, इसमें क्या होंगे हमारे, इसमें होंगे गैमीट। अब haploid क्यों होते हैं? अगर हम सोमैटिक सेल से फर्टिलाइजेशन करवाएंगे तो यहाँ पे two N plus two N जो प्रोजेनी होगी वो फोर एन बनेगी, बट हमें प्रोजेनी की मेंटेन करनी है टू एन, तो हम क्या करेंगे एन प्लस एन करते हैं पेरेंट से, इसलिए यहाँ पे टू एन आता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा haploid गैमीट होता है। Now haploid set of chromosomes मतलब आधे नंबर ऑफ chromosomes, इसका मतलब क्या है? haploid सेट हम किसकी बात कर रहे हैं? क्रोमोसोम की बात कर रहे हैं। और क्रोमोसोम क्या होता है? क्रोमोसोम किसका पार्ट है? जीनोम का पार्ट है। ठीक है, क्रोमोसोम के ऊपर जीन होते हैं। ठीक है, तो अगर ये क्रोमोसोम है, इसके ऊपर फॉर एग्जांपल यहाँ पे ए जीन है, तो जीन क्रोमोसोम के ऊपर होते हैं, तो जीन नहीं होगा। ग्रैना क्या होता है? ऐसे थालाकॉइड का ये एक पार्ट होता है ग्रैना, ये फोटोसिंथेसिस से रिलेटेड है, प्लास्टिड में प्रेजेंट होता है। ठीक है, न्यूक्लियोप्लाज्म क्या है? एक ऐसा एरिया न्यूक्लियस का जहाँ पे बहुत सारा कंडेंसेशन होता है जेनेटिक मटेरियल का। ठीक है, बचा हमारा जीनोम, तो क्रोमोसोम का कंडेंसेशन करते हैं पूरे का तो जीनोम बनता है। तो आंसर हुआ हमारा इसमें option B genome.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।